Hello everyone, welcome to Civilstap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके स्टेट पीसीएस के एग्जाम के हिसाब से एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक Direction Sense। तो Direction Sense एक ऐसा टॉपिक है जिससे एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पक्का पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में हम लोग बहुत बेसिक से स्टार्ट करेंगे और कल के सेशन में हम इसको बहुत अच्छे लेवल पे ले जा करके ख़त्म करने वाले हैं। इससे आपके हम जितने भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, सारे टाइप के क्वेश्चन हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे, चाहे वो डिस्टेंस डायरेक्शन का क्वेश्चन हो, चाहे वो शेडो का क्वेश्चन है, चाहे वो कोडेड डायरेक्शन का क्वेश्चन है, हर टाइप का क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। और बहुत बेसिक से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो क्वेश्चंस पर जाने से पहले हमें कुछ बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन जुटा लेनी चाहिए, कुछ बहुत छोटी-छोटी बातें अगर आप पहली बार भी पढ़ रहे हैं ताकि आपको पता चल पाए कि किन किन चीज़ों का यूज होता है डायरेक्शंस के क्वेश्चन को सोल्व करने में, ठीक है। तो सबसे पहले डायरेक्शन का ही पता हो हमें, कुछ बेसिक डायरेक्शन हमारे पास होती हैं, कुछ सब डायरेक्शन होती हैं, चार मेन डायरेक्शन होती है, ठीक है। तो ये जो डायरेक्शन होती है आपकी, इस डायरेक्शन को ईस्ट बोलते हैं बच्चे, इस डायरेक्शन को आपका वेस्ट बोलते हैं, ये आपकी वेस्ट डायरेक्शन है। और ये जो डायरेक्शन होती है इसको नॉर्थ बोला जाता है, और ये जो डायरेक्शन है इसको साउथ डायरेक्शन बोला जाता है, ठीक है। तो ये चार हमारी मेन डायरेक्शन होती है, इसके अलावा चार हमारी सब डायरेक्शन भी होती है, ठीक है। जो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में सब डायरेक्शन होती है इसको बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। क्या बोलते हैं? नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। जो साउथ और ईस्ट के बीच में डायरेक्शन होती है इसको बोलते हैं साउथ ईस्ट। जो साउथ और वेस्ट के बीच में होता है इसको बोलते हैं साउथ वेस्ट, और जो नॉर्थ और वेस्ट के बीच में होती है इसको बोलते हैं नॉर्थ वेस्ट। तो चार हमारी मेन डायरेक्शन होती है और ये चार हमारी सब डायरेक्शन होती हैं। तो टोटल आठ डायरेक्शंस के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। ये तो बहुत ही बेसिक सी बातें हैं, ऑलरेडी आप इनके बारे में जानते होंगे। इसके अलावा आपको मूवमेंट का पता होना चाहिए, ठीक है। मूवमेंट का मतलब मेरा क्या है यहाँ पे, अगर मैं ये बोलूँ कि ये आपकी ईस्ट डायरेक्शन है, ये आपकी वेस्ट डायरेक्शन है, ये आपकी नॉर्थ डायरेक्शन है और ये आपकी साउथ डायरेक्शन है, तो मूवमेंट में वो बार-बार आपको बोलेगा कि आपको लेफ्ट जाना है या आपने राइट टर्न लिया, ठीक है। तो लेफ्ट और राइट का मतलब क्या होगा, जब भी वो राइट बोलेगा तो आपको हमेशा क्लॉकवाइज टर्न लेना है, ठीक है। क्लॉकवाइज 90 डिग्री पे आपको टर्न करना है। और जब भी वो लेफ्ट बोलेगा तो आपको anti clockwise, anti clockwise 90 degree पे टर्न करना है, ठीक है। जैसे उसने कहा, हमसे नॉर्मली कह दिया कि ईस्ट का ईस्ट डायरेक्शन में वो जा रहा है और ईस्ट से उसने राइट टर्न लिया, तो अब उसका फेस किस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। ये आपकी ईस्ट है। अब ये आपका क्लॉकवाइज होता है भाई, ठीक है। तो जब भी उसे वो राइट टर्न लेगा, यानी आपको खुद को अज्यूम करना है, आपका राइट इसका राइट होगा, आपका लेफ्ट इसका लेफ्ट होगा। सपोज आप इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, अपना राइट लेना है। तो जैसे ही आप राइट लेंगे, मैंने क्या कहा आपको, राइट में क्लॉकवाइज 90 डिग्री, तो ये पूरा एंगल 90 डिग्री होता है क्लॉकवाइज, तो आप किस डायरेक्शन में पहुंच जाएंगे, साउथ डायरेक्शन में, ठीक है। तो ईस्ट का राइट क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा। सपोज आप नॉर्थ डायरेक्शन में वॉक कर रहे हैं, ठीक है, और उसने कहा कि आपको क्या लेना है, यहाँ से लेफ्ट टर्न लेना है, तो अब आपका फेस किस डायरेक्शन में होगा। अब आप नॉर्थ डायरेक्शन में वॉक कर रहे हैं, ठीक है, तो लेफ्ट का मतलब होता है कि एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी ऐसे घूमती है, एंटी क्लॉक का मतलब इस डायरेक्शन में आपको आना है, तो ये डायरेक्शन कौन सी है आपकी, वेस्ट डायरेक्शन है, ठीक है। तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखिए। तो जब भी लेफ्ट बोलेगा तो आपको एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री घूमना है, और जब भी राइट बोलेगा तो आपको क्लॉकवाइज 90 डिग्री पे टर्न लेना है, ठीक है। तो ये मूवमेंट का मतलब होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब बात आती है एंगल की, ठीक है। तो बार बार एंगल का भी यूज करेगा वो कि उसने 45 डिग्री नॉर्थ में टर्न लिया, या 45 डिग्री उसने वेस्ट में टर्न लिया, या 40 90 डिग्री लिया, या 135 डिग्री लिया, व्हाट एवर कुछ भी बोले। ये जो कंप्लीट एंगल होता है दो डायरेक्शन के बीच में, ये 90 डिग्री होता है, ठीक है। और इसी में से अगर एक सब डायरेक्शन निकाल दें तो यही एंगल जो होते हैं हमारे पास, यही 45 45 डिग्री में डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। यानी एक सब डायरेक्शन दो डायरेक्शंस को क्या करती है, 45 45 डिग्री में डिवाइड कर देती है। तो मैं कहूँ कि ये नॉर्थ ईस्ट है। सपोज अगर उसने ये कहा कि उसने नॉर्थ डायरेक्शन से, ठीक है, उसने नॉर्थ डायरेक्शन से 45 डिग्री राइट टर्न लिया, ठीक है, 45 डिग्री राइट टर्न लिया, तो ये नॉर्थ डायरेक्शन है आपकी। अब देखो राइट का मतलब क्या, क्लॉकवाइज, तो इस डायरेक्शन में आया होगा, और 45 बोला है तो मतलब उस वो अब इस डायरेक्शन में पहुंच गया, यानी इस बिंदु पे वो पहुंच गया। और ये डायरेक्शन कौन सी है, ये नॉर्थ ईस्ट है। तो नॉर्थ से अगर 45 डिग्री राइट टर्न लेगा तो that means उसकी डायरेक्शन कौन सी होगी, नॉर्थ ईस्ट होगी, ठीक है। कभी भी किसी तरीके से दे, जैसे मैं कहूं कि सपोज उसने ईस्ट से 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज टर्न लिया, ठीक है, तो अब बताओ उसका फेस किस डायरेक्शन में होगा। अगर वो इस डायरेक्शन में वॉक कर रहा है और वहां से उसने 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज टर्न लिया है, देखो बच्चे ये इस डायरेक्शन है, अब वो अगर एंटी क्लॉकवाइज जाएगा तो मतलब यहां से क्या कहां जाएगा, वो पहले नॉर्थ में जाएगा, तो ये पूरा एंगल कितना होगा, 90 डिग्री। अब यहां से वो किस डायरेक्शन में जाएगा, वो 45 डिग्री और टर्न लेगा, क्योंकि उसने टोटल कितना टर्न लिया है, 135, तो ये 45 हो गया, तो वो किस डायरेक्शन में पहुंच जाएगा, वो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में पहुंच जाता है, ठीक है। तो एंगल का भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, बार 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 एंगल का यूज करके वो आपको दे देगा। तो दो डायरेक्शन के बीच का जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, और एक सब डायरेक्शन दो डायरेक्शंस को 45 45 डिग्री के दो पार्ट में डिवाइड कर देती है। क्लियर है बच्चे? चलिए इसके अलावा आपको दो ट्रायंगल्स के बारे में पता होना चाहिए। एक होती है राइट एंगल ट्रायंगल, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल। बार बार यूज होगी। अगर मैं राइट एंगल ट्रायंगल की बात करूं, ठीक है, सपोज हमारा ये ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, जिसमें जो राइट एंगल है वो 90 डिग्री के ऊपर है, ठीक है। इसको बेस बोलेंगे अपना, ये परपेंडिकुलर होगा और ये हाइपोटेनस होगा। आप जानते हैं कि हमेशा किसी राइट एंगल ट्रायंगल में perpendicular square plus base square is equal to होता है हाइपोटेनस स्क्वायर, और हाइपोटेनस निकालना हो तो root over perpendicular square plus base square हो जाता है, ठीक है। यानी कि इस साइड का स्क्वायर हमेशा इस साइड का स्क्वायर इस साइड के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। ये एक प्रॉपर्टी होती है किसकी, राइट एंगल ट्रायंगल की, ठीक है। आइसोसेलेस ट्रायंगल की अगर मैं बताऊं यहाँ पे, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल का मतलब होता है जिसकी दो भुजाएं बराबर हो, ठीक है। अगर मैं कहूं कि एंगल बी और एंगल सी बराबर है, एंगल बी और एंगल सी, तो जो दो एंगल बराबर होते हैं उनकी अपोजिट साइड भी बराबर होती है। या इसका उल्टा कह लीजिए कि अगर ए बी और ए सी इक्वल है तो that means उनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे बी और सी। अगर ये साइड ए बी और बी सी इक्वल होगी तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएंगे, अगर ये दोनों साइड इक्वल है तो ये दो एंगल इक्वल हो जाएंगे, समझ रहे हैं। तो दो जो साइड इक्वल होती हैं उनके अपोजिट एंगल भी हमेशा इक्वल होते हैं। ये खास बात होती है किसकी, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल की, ठीक है। तो मैंने आपको अभी तक जितनी भी बातें बताई है बेसिक बेसिक, इन्हीं का यूज होगा डायरेक्शंस के क्वेश्चन को सोल्व करने में। सबसे पहले आपको डायरेक्शन के बारे में मालूम होना चाहिए। चार डायरेक्शन होती है, चार सब डायरेक्शन होती है। फिर मूवमेंट राइट लेना है तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न लेते हैं, लेफ्ट लेना है तो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज टर्न लेते हैं। उसके बाद एंगल, यानी कि 45 डिग्री एक दो डायरेक्शन के बीच का जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है। और एक सब डायरेक्शन क्या करती है, दोनों डायरेक्शंस को 45 45 के दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देती है। इसके अलावा आपको दो ट्रायंगल का पता होना चाहिए। पहली राइट एंगल ट्रायंगल जिसमें perpendicular square plus base square is equal to होता है हाइपोटेनस स्क्वायर के, और एक आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसमें जो दो साइड इक्वल होती हैं उनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं, या इसका उल्टा भी होता है, जो दो एंगल इक्वल होंगे उनके अपोजिट साइड भी इक्वल होंगे, ठीक है बच्चे। अब बहुत सारी ट्रिक्स के माध्यम से करेंगे हम लोग, बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन जानेंगे, ठीक है। बने रहिएगा अंत तक इस क्लास में। चलिए पहला क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पे है। देखो क्वेश्चन क्या है बच्चे, a person is going toward south. अब देखो मैं पहले इसको बेसिक तरीके से बनाता हूँ, ठीक है। पहले हम लोग बेसिक मेथड यूज कर रहे हैं, ठीक है। क्या बोला उसने, a person is going toward south. मान लीजिए यहाँ पे पर्सन खड़ा है, वो साउथ की तरफ मूव कर रहा है। After walking 10 metre, 10 metre walk करने के बाद ही टर्न्स टू his right. अब राइट का मतलब देखो खुद को एज्यूम करना है तो इसका राइट किधर की तरफ होगा, वेस्ट की तरफ होगा भाई। And walk 5 metre again he turns to his left. अब यहां से लेफ्ट टर्न लिया तो इसका लेफ्ट फिर से किस साइड में होगा, साउथ की तरफ होगा। एंड वॉक 10 मीटर, फिर से 10 मीटर उसने वॉक किया। He turns to his left, after again he turns to his left and walk 10 metre, again he turns to his left. यहां से फिर वो लेफ्ट की तरफ जा रहा है तो इस बार लेफ्ट उसका इस डायरेक्शन में होगा क्योंकि इधर की तरफ राइट है तो वो उसका लेफ्ट है। एंड वॉक 15 मीटर, और यहां से उसने 15 मीटर वॉक किया, ठीक है। And finally he turns to his right and walk 20 metre. Finally he turns to his right and walk 20 metre. अब यहाँ से फिर राइट में टर्न लेगा तो वो किस डायरेक्शन में चला जाएगा, साउथ डायरेक्शन में चला जाएगा। तो now in which direction is he moving और फेसिंग, तो वो अब किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये डायरेक्शन कौन सी है आपकी, ये आपकी साउथ डायरेक्शन है, ठीक है। कौन सी डायरेक्शन है, साउथ डायरेक्शन है। इस तरीके से आप बनाएँगे, ठीक है। तो अब इसी चीज को जब भी आपसे वो कभी इस टाइप का सवाल पूछे, ही इज मूविंग और फेसिंग, तो आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। ट्रिक क्या है बच्चे, सबसे पहले आपको ये देखना है कि वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। A person is going toward south, तो सबसे पहले क्या लेंगे, साउथ लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखो उसने कितने लेफ्ट या राइट टर्न लिए। देखो after walking 10 metre he turns to his right, तो पहला टर्न उसका क्या था, राइट था। फिर क्या बोल रहा है, and walk 5 metre again he turns to his left, फिर उसका टर्न किस डायरेक्शन में है, लेफ्ट डायरेक्शन में। फिर क्या कह रहा है, again he turns to his left, फिर उसने कौन सा टर्न लिया, लेफ्ट टर्न लिया। And walk 15 metre and finally he turn to his right and walk 20 metre. यहाँ से फिर उसने कौन सा टर्न लिया, राइट टर्न लिया, ठीक है। अब वो कह रहा है कि now in which direction is he moving और फेसिंग, तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको क्या करना है, जब भी वो आपसे मूविंग या फेसिंग बोल रहा है तो जितने अपोजिट है लेफ्ट या राइट उनको आपस में कैंसिल कर दीजिए। जैसे यहाँ एक राइट है, ये लेफ्ट है तो कैंसिल हो गया, ये एक राइट है, ये एक लेफ्ट है तो ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। अब देखो क्या बच गया हमारे पास, साउथ ही बच गया, तो that means उसका फेस फाइनली किस डायरेक्शन में है, साउथ डायरेक्शन, ठीक है। किस डायरेक्शन में है, साउथ डायरेक्शन में। अगर यहाँ पे बच जाता कुछ, जैसे राइट बच जाता तो फिर साउथ का राइट ले लेते, लेफ्ट बच जाता तो साउथ का लेफ्ट ले लेते। बट ये ध्यान रखिए जब भी आदमी दो राइट लेता है, क्या लेता है, दो राइट, तो वो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में जाता है, ठीक है। कौन सी डायरेक्शन में जाएगा, अपोजिट। और जब भी आदमी चार लेफ्ट या चार राइट लेता है, ठीक है, दो लेफ्ट या दो राइट लेगा तो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, और फोर लेफ्ट या फोर राइट लेगा तो वो हमेशा किसमें होगा, सेम डायरेक्शन में होगा, ठीक है। जैसे सपोज यहीं पे होता, ये साउथ और चारों राइट होते, ठीक है, तो वो किस डायरेक्शन में पहुँच जाएगा, सेम डायरेक्शन में। अगर यहाँ पे सपोज एक राइट एक लेफ्ट कट जाता और दो लेफ्ट बच जाते तो साउथ की अपोजिट डायरेक्शन आंसर हो जाती क्या, नॉर्थ, ठीक है। तो इस तरीके से इस ट्रिक का यूज करना। बात समझ में आई सभी को? देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A person is going towards north, a person is going towards north. देखो फाइनली उसने क्या पूछा है, ही इज मूविंग और फेसिंग, ठीक है। तो सबसे पहले वो किस डायरेक्शन में जा रहा है भाई, नॉर्थ डायरेक्शन, ठीक है। उसके बाद क्या बोला, after walking 20 metre he turns to his right. ये बात ध्यान रखना, ट्रिक वहीं लगानी है जहाँ मूविंग और फेसिंग ही पूछ रहा हो, ठीक है। फिर उसने कौन सा टर्न लिया, राइट टर्न लिया, ठीक है भाई। And walk 5 metre again he turns to his right, फिर से एक राइट टर्न लिया उसने, And walk 10 metre, again he turns to his right, फिर से एक राइट टर्न लिया गया, ठीक है, and walk 15 metre and finally he turns to his right, फिर से उसने कौन सा टर्न लिया, राइट टर्न लिया, ठीक है, and walk 20 metre, now in which direction is moving. देखो यहाँ पे क्या आ गया, टोटल चार राइट मूव हैं, और मैंने अभी आपको बताया कि जब भी चार राइट या चार लेफ्ट टर्न हो तो आदमी की डायरेक्शन हमेशा क्या होगी, सेम होगी। जिस डायरेक्शन में वो स्टार्टिंग में मूव कर रहा था अब भी वो उसी डायरेक्शन में मूव करेगा। तो यहाँ से आपका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, नॉर्थ बनेगा। आप प्रैक्टिकली करके देख सकते हो, अगर वो नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है, यहाँ से राइट टर्न लेगा तो ये होगा, फिर से एक राइट टर्न लेगा तो ये होगा, फिर तीसरा राइट लेगा तो ये होगा, और फिर चौथा राइट लेगा तो फिर से ये होगा। तो that means वही सेम डायरेक्शन है जो पहले थे उसकी, समझ रहे हैं। तो नॉर्थ में था तो वो नॉर्थ में ही वो कर रहा है। बात समझ में आई भाई सभी को, कर सकते हैं बड़े आराम से। चलिए नेक्स्ट देखो, a person is going towards north, he turns 225 times to his right and again 200 times to his left. Now in which direction is he moving or facing? ठीक है, एक आदमी नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है, पहले उसने क्या किया, 225 टाइम्स, ठीक है, कौन से टर्न लिए, राइट टर्न लिया, ठीक है, और फिर 200 टाइम, 200 टाइम्स उसने लेफ्ट टर्न लिया। उसने कौन सा टर्न लिया, लेफ्ट टर्न लिया। अब जो 225 है राइट टर्न लिया, इसको मैं लिख सकता हूँ 200 राइट प्लस 25 टाइम राइट, ठीक है। अब देखो 200 टाइम लेफ्ट है, 200 टाइम राइट है, तो कैंसिल हो गया। अब बच गया नॉर्थ से 25 टाइम राइट टर्न। और हमें पता है कि एक आदमी जब चार बार राइट या लेफ्ट टर्न लेता है तो वो हमेशा सेम डायरेक्शन में होता है, ठीक है। तो इस 25 टाइम्स को मैं लिख सकता हूं कि 24 टाइम राइट लिए होंगे प्लस एक टाइम राइट हो गया भाई। अब 24 टाइम जब वो राइट लेगा तो सेम ही डायरेक्शन में होगा वो, क्योंकि ये 4 का मल्टीपल है। 4 लिया, फिर 4, फिर 4, फिर 4, फिर 4 और फिर 4, लेकिन अब बच गया सिर्फ एक टर्न, क्या, राइट। तो यानी कि उसका जो फेस होगा वो नॉर्थ के राइट में होगा। तो नॉर्थ का राइट अगर बात करें तो क्या होता है, नॉर्थ का राइट आपका कौन सी डायरेक्शन होती है, ईस्ट डायरेक्शन होती है, ठीक है। तो फाइनली उसका फेस किस डायरेक्शन में होगा, ईस्ट डायरेक्शन में होगा। बात समझ में आती है सभी को भाई? किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ, क्लियर है सभी को? चलिए फिर next question, a person turns to his right after walking 10 metre straight and walk 50 meter, again he turns to his right and walk 100 meter and finally he turns to his left and walk 20 meter. If now he is moving towards north, then in which direction did he start to walk? ये पिछले क्वेश्चन का क्या है, रिवर्स है, जो अभी तक हमने कंसेप्ट पढ़ा। वहां स्टार्टिंग की डायरेक्शन दे रखी थी और फाइनल डायरेक्शन पूछ रहा था। अब यहाँ पे क्या कर रहा है उसने, फाइनल डायरेक्शन दे रखी है उसने, क्या है, नॉर्थ, और स्टार्टिंग की डायरेक्शन पूछ रहा है। तो ऐसे क्वेश्चंस में फिर कौन सी ट्रिक लगेगी, वही सेम ट्रिक लगेगी। कैसे बताइए, a person turns to his right, सबसे पहले उसने कौन सा टर्न लिया बच्चे, राइट टर्न लिया। फिर and walk 100 metre and walk 50 metre straight and walk 50 metre again ही टर्न्स टू his right, फिर से एक राइट टर्न लिया उसने एंड वो 100 metre and finally ही टर्न्स टू his left, फिर उसने एक लेफ्ट टर्न लिया and walk 20 metre. If he is now moving towards north, अगर अभी उसका फेस नॉर्थ डायरेक्शन में है तो हमें बताना है कि उसकी स्टार्टिंग की डायरेक्शन क्या थी। देखो तरीका वही लगाना, सबसे पहले अपोजिट को कैंसिल कर दो, ये लेफ्ट से राइट कट गया, अब बच गया राइट, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो बच जाए उसका अपोजिट लिख लेना है। जैसे राइट का अपोजिट क्या हो गया, लेफ्ट, ठीक है भाई। तो अब नॉर्थ का लेफ्ट ले लो, नॉर्थ का क्या ले लो, लेफ्ट। तो नॉर्थ का लेफ्ट क्या होता है, नॉर्थ का लेफ्ट होता है वेस्ट। तो दैट मीन्स उसकी जो स्टार्टिंग की डायरेक्शन थी वो क्या थी, वेस्ट डायरेक्शन थी। क्योंकि अगर हम देखो राइट लेफ्ट कट जाएगा, वेस्ट का राइट लेंगे तो वेस्ट का राइट क्या होगा, नॉर्थ होगा, समझ रहे हैं। तो बस इसीलिए इसको रिवर्स कर दिया हमने, बाकी कुछ भी नहीं था क्वेश्चन में। बात समझ में आती है, बड़े आराम से बना सकते हो, ठीक है भाई। चलो एक क्वेश्चन और देखो सेम उसी पे। A person turns to his left after walking 100 meter. A person turns to his left. अब स्टार्टिंग की डायरेक्शन हमें बतानी है। पहले उसने किसमें टर्न लिया, लेफ्ट में। After walking 100 metre straight, uh, and walk 50 metre again ही टर्न्स टू his left. फिर से उसने एक टर्न लिया left and walk 100 metre again ही turns to his left and walk 200 metre. फिर से उसने लेफ्ट टर्न लिया और कितना, 200, and finally ही turns to his right and walk 20 metre. Finally he turns to his right and walk 20 metre. If now he is moving towards east, अगर वो अब ईस्ट डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो in which direction did he start to walk, ठीक है भाई। तो अब देखो ये राइट से लेफ्ट काट दो भाई, ठीक है। तो क्या बच गए, टू टाइम लेफ्ट, और इनका अपोजिट लेंगे तो टू टाइम क्या होगा, राइट होगा। अब देखो ईस्ट का टू टाइम राइट क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, क्योंकि टू टाइम राइट या टू टाइम लेफ्ट में अपोजिट डायरेक्शन होती है, तो यानी कि क्या हो जाएगा, वेस्ट। या वेस्ट से टू टाइम लेफ्ट लोगे तब भी क्या होगा आपका, ईस्ट ही होगा, ठीक है भाई। बात समझ में आई। तो जब भी या तो स्टार्टिंग की डायरेक्शन पूछी हो या फाइनल डायरेक्शन पूछी हो, सिर्फ डायरेक्शन पे बेस्ड क्वेश्चन है तो आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। बढ़िया, ये मत सोचिएगा कि सिर्फ इसी ट्रिक पे बेस्ड क्वेश्चन होंगे, बहुत अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 6, आप लोग सोल्व करने की कोशिश करिए साथ के साथ।
A person is facing north, first he turns 45 degree in the clockwise direction, then he turns 90 degree in the anti-clockwise direction, and finally he turns 135 degree in the clockwise direction. Now in which direction is he facing? ठीक है, इसमें भी हम लोग ट्रिक से भी बना सकते हैं, नॉर्मली भी बना सकते हैं। पहले बेसिक तरीके से ही मैं आपको समझाने जा रहा हूँ कि बेसिक तरीके से कैसे बनाना है। ठीक है, देखो अब ये हमारी डायरेक्शन होती है बच्चे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। ठीक है, अब देखो सबसे पहले a person is facing north, ये उसकी पहली पोजीशन है, नॉर्थ को फेस कर रहा है। First he turns 45 degree in the clockwise direction, तो यहां से क्लॉकवाइज डायरेक्शन 45 डिग्री, तो ये उसकी सेकंड पोजीशन होगी भाई, क्योंकि उसने कहा कि वो 45 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न ले रहा है। ठीक है, then he turns 90 degree in the anti clockwise direction. अब एंटी क्लॉकवाइज में तो ऐसे जाएगा भाई, ठीक है, तो फिर 45 ये और 45 ये, तो ये हो गया टोटल 90 डिग्री यहां से, तो ये इसकी थर्ड पोजीशन है भाई। ठीक है, and finally he turns 135 degree in the clockwise direction, finally 135 degree in the clockwise. अब ऐसे घूमेगा तो ये देखो, ये तो 90 डिग्री हो गया पूरा और ये 45 हो गया भाई, तो टोटल 135 हो गया। तो अब फाइनल उसकी जो डायरेक्शन है ये वाली है, ये उसकी फाइनल डायरेक्शन है। तो ये कौन सी डायरेक्शन है, ईस्ट। तो अब वो किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, ईस्ट डायरेक्शन को फेस कर रहा है। ठीक है, तो एक तो है कि आप डायग्राम की मदद से बना सकते हो इसको, एक आप डायरेक्ट ट्रिक से कैसे बना सकते हो। देखो सीधा सीधा, सबसे पहले ये देखो कि उसने क्लॉकवाइज कितना टर्न लिया, एंटी क्लॉकवाइज कितना टर्न लिया। ठीक है, a person is facing north, सबसे पहले उसकी डायरेक्शन कौन सी है स्टार्टिंग की, नॉर्थ डायरेक्शन। फिर देखो कि उसका क्लॉकवाइज टर्न कितना है और एंटी क्लॉकवाइज कितना है। ठीक है, सबसे पहले 45 degree in the clockwise direction, तो 45 क्लॉकवाइज भाई। फिर then he turns 90 degree in the anti clockwise, फिर 90 degree anti clockwise, and finally he turns 135 degree in the clockwise, फिर 135 इन द क्लॉकवाइज। अब टोटल कर लो, यहाँ 180 हो गया, ये कितना हो गया, ये तो 90 हो गया। अब डिफरेंस लिखो कौन ज्यादा है, तो ज्यादा कौन है, क्लॉकवाइज ज्यादा है, कितना ज्यादा है, 90 डिग्री। तो मतलब नॉर्थ से उसने क्या किया, 90 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न लिया है। तो जब वो नॉर्थ से 90 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न लेगा तो ये नाइन, नाइन नॉर्थ है भाई, यहाँ से 90 डिग्री क्लॉकवाइज क्या होगा, ईस्ट। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा आपका, ईस्ट। तो आपको डायरेक्शन में ये इस तरीके के सवाल में आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
बात समझ में आई भाई सभी को? क्लियर है? चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। Question number seven, a person is facing east. सबसे पहले देखो वो किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, ईस्ट डायरेक्शन को फेस कर रहा है। First ही turns 45 degree in the clockwise direction. तो क्लॉकवाइज में उसने कितना टर्न लिया, 45 degree. Then ही turns 135 degree in the anti clockwise direction. फिर एंटी क्लॉकवाइज में कितना लिया उसने, 135। Again ही turns 135 degree in the anti clockwise, फिर से anti clockwise 135। And finally ही turns 45 degree in the clockwise. तो अब बताना है कि उसका फेस किस डायरेक्शन में है। अब देखो टोटल क्लॉकवाइज कितना हुआ भाई, 90 डिग्री। टोटल एंटी क्लॉकवाइज कितना हुआ, 270। तो दोनों में कौन ज्यादा है, एंटी क्लॉकवाइज कितना ज्यादा है, 180। तो 180 डिग्री उसने एंटी क्लॉकवाइज टर्न लिया है। और जब भी 180 की बारी आती है, देखो अगर ये ईस्ट है तो 180 डिग्री चाहे क्लॉकवाइज चला जाए चाहे एंटी क्लॉकवाइज चला जाए, जाएगा किस डायरेक्शन में, वेस्ट, क्योंकि अपोजिट होता है 180 डिग्री। तो उसका फाइनली फेस किस डायरेक्शन में है, वेस्ट डायरेक्शन। ठीक है भाई, किस डायरेक्शन में है, वेस्ट डायरेक्शन में है। बात समझ में आई सभी को? चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, चलो अब थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे अलग अलग टाइप की सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a man is going towards east. देखो जब भी आपका डिस्टेंस और डायरेक्शन दोनों एक साथ देगा और इसी टाइप के क्वेश्चन पूछेगा तो आपको हमेशा डायग्राम बनाना है, ठीक है, अदरवाइज बिना डायग्राम भी काम चल सकता था। A man is going towards east, after walking 100 metre ही टर्न्स टू his left. ठीक है, अब देखो डायग्राम बना लेते हैं हम यहाँ पे। अब सबसे पहले अगर मैं देखूं, sorry, a man is going towards east, east की तरफ जा रहा है भाई, after walking 100 metre, after walking 100 metre, ठीक है, ही टर्न्स टू his left, तो उसने लेफ्ट की तरफ टर्न लिया, ईस्ट का लेफ्ट क्या होगा, नॉर्थ होगा भाई, ठीक है, एंड वॉक 25 मीटर, और 25 मीटर उसने वॉक किया, ठीक है। Again he turns to his left and walk 45 metre, again he turns to his left, तो ये उसका लेफ्ट होगा भाई, ठीक है, राइट तो उधर की तरफ हो जाएगा, तो कितना वॉक किया उसने, 45 metre. And finally he turns to his left and walk 25 metre. Finally फिर उसने लेफ्ट टर्न लिया, तो लेफ्ट टर्न यही होगा उसका, और कितना वॉक किया उसने, 25 मीटर, तो ये जो डिस्टेंस है 25 मीटर है। अब वो पहुंच गया इस पॉइंट पे, ठीक है, अब वो कहाँ है, इस पॉइंट पे है। फाइनली इतनी इंफॉर्मेशन के बाद हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, now in which direction is he moving. अब वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। अब देखो सबसे पहले ये डायरेक्शन है उसकी फाइनल, तो ये डायरेक्शन कौन सी है, साउथ डायरेक्शन, ठीक है। तो वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, साउथ मूव कर रहा है, चल रहा है, तो चल तो वो साउथ ही डायरेक्शन में रहा है ना। नेक्स्ट है now in which direction is he from the starting point. ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट है और ये उसका फाइनल पॉइंट है, तो ये पॉइंट किस डायरेक्शन में है, तो ये पॉइंट उसका ईस्ट डायरेक्शन में है।
ठीक है, किस डायरेक्शन में है भाई? ईस्ट डायरेक्शन में। तो आंसर क्या हो जाएगा? ईस्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो, now how far is he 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 is from the starting point. अब देखो ये 25 है, ये 25 है, ये परपेंडिकुलर है बिल्कुल 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री है। अगर ये 45 है तो ये भी 45 होगा। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी 100 मीटर थी, तो ये दूरी कितनी बच जाएगी, ये वाली, ठीक है, तो ये बच जाएगी 100 माइनस 45, यानी कि कितना है वो स्टार्टिंग पॉइंट से 55 मीटर। तो इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा, 55 मीटर होगा। क्लियर है? नेक्स्ट देखो, now how far and in which direction is he from the starting point. How far, हमें पता है कि वो स्टार्टिंग पॉइंट से कितना है, 55 मीटर, और किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। ठीक है, ये पूछा है कि now how far and in which direction is he from the starting point, तो 55 मीटर इन ईस्ट डायरेक्शन। ठीक है, किसमें है, 55 मीटर इन ईस्ट डायरेक्शन। बात समझ में आई भाई सभी को? ठीक है, तो जब भी इस तरीके से डिस्टेंस और डायरेक्शन का सवाल एक साथ कंबाइन करके देगा तो आपको डायग्राम बनाना है। ठीक है, बट सीधे सीधे सवाल जो ट्रिक से बनेंगे वो ट्रिक से बनाने, बट मुझे नहीं लगता कि इसको छोड़ के कहीं भी जब भी डिस्टेंस का ही सवाल होगा तभी आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा। अदरवाइज चाहे शैडो का क्वेश्चन है, चाहे योगा करता हुआ क्वेश्चन है, चाहे घड़ी का क्वेश्चन है, कभी भी आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं। देखो next question number 12, a person walks 1 kilometre towards east. एक आदमी 1 किलोमीटर ईस्ट की तरफ टर्न करता है। ठीक है भाई, तो ये 1 किलोमीटर हो गया भाई ईस्ट की तरफ। And then he turns to south, फिर वो यहाँ से साउथ की तरफ टर्न करता है। ठीक है, एंड वॉक 5 किलोमीटर, और वो 5 किलोमीटर, ये ज़्यादा लंबा ले लिया हमने तो इसको यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं, और ये 5 किलोमीटर वो साउथ की तरफ वॉक करता है। ठीक है, again he turns towards east and walk 2 kilometre, फिर ईस्ट की तरफ कितने किलोमीटर, 2 किलोमीटर, तो ये डिस्टेंस 2 किलोमीटर का है। And finally he turns towards north and walk 9 kilometre, तो यहाँ से वो नॉर्थ डायरेक्शन ये होगी, और कितने किलोमीटर की दूरी है ये, 9 किलोमीटर की दूरी है तय की है उसने। ठीक है, तो हमें क्या बताना है, now how far and in which direction is he from the starting point. तो अब वो किस डायरेक्शन में है स्टार्टिंग पॉइंट से और कितनी दूर है। देखो ये वो उसका स्टार्टिंग पॉइंट था बच्चे भाई, और ये उसका फाइनल पॉइंट है, तो हमें ये डायरेक्शन और डिस्टेंस बताना है। अब देखो सिंपली डायरेक्शन तो पता चल गई, ये कौन सी डायरेक्शन है भाई, ये ईस्ट और ये नॉर्थ, तो ये कौन सी डायरेक्शन होगी, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन होगी। ठीक है, लेकिन डिस्टेंस भी बताना है, तो डिस्टेंस के लिए क्या करोगे, देखो मैंने यहीं से ये परपेंडिकुलर गिरा दिया, आगे बढ़ा दिया। ठीक है, ये 90 डिग्री है भाई। अब देखो अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी 5 किलोमीटर की है तो ये दूरी यहाँ से यहाँ तक भी कितनी होगी, 5 होगी।
क्लियर है? और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है? नाइन किलोमीटर। और यहाँ से यहाँ तक अगर फाइव है तो ये जो दूरी बच गई, ये दूरी कितनी होगी बच्चे? ये फोर किलोमीटर की होगी। और ये एंगल कितना है? 90 डिग्री। अब देखो, अगर ये फाइव है और ये भी फाइव है, और अगर ये टू है तो फिर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा? टू होगा भाई। और ये यहाँ से यहाँ तक कितना था? वन। तो ये टोटल डिस्टेंस कितना हो गया हमारे पास? थ्री। और ये टोटल डिस्टेंस कितना है? फोर। तो ये क्या हो गया हमारा? हाइपोटेनस हो गया, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गई। तो ये दूरी कितनी होगी फिर? Root over three square plus four square. तो three square nine plus sixteen root twenty five, और रूट ट्वेंटी फाइव का मतलब होता है फाइव। तो उसकी वो कितनी दूर है? Five kilometre in north east direction. ठीक है, किस डायरेक्शन में होगा? Five kilometre in the north east direction. बात समझ में आई सभी को भाई? क्लियर है भाई? चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो। A is six kilometre east of B. ठीक है, A is six kilometre east of B. अगर ये ए है, ठीक है, थोड़ा सा उधर ले लेते हैं। A is six kilometre east of B, तो बी के ईस्ट में है ए, तो ये होगा six kilometre. C is four kilometre north of B, जो सी है वो बी के अच्छा नॉर्थ में है, ठीक है, सी जो है वो बी के नॉर्थ में फोर किलोमीटर है, ठीक है। D is twelve kilometre south of C, ये सी है तो इसी को आगे बढ़ा देते हैं भाई, तो ये आपका डी है यहाँ पे। और सी से डी कितना है? ट्वेल्व किलोमीटर। अब ये फोर किलोमीटर है, तो बी से डी कितना होगा? एट, क्योंकि सी से डी कितना है? ट्वेल्व बोला है उसने। तो अब वो क्या पूछ रहा है? Now how far and in which direction is D from A. जो डी है वो ए से किस डायरेक्शन में है और कितने किलोमीटर है, ठीक है भाई। अब देखो ये ए है, ये आपका डी है, तो ए से डी बोला है, ये पूछा है कि in which direction is D from A, तो डी की ये कौन सी डायरेक्शन है? ये आपकी वेस्ट है, ये आपकी साउथ है, तो ये डायरेक्शन कौन सी होगी भाई? ये होगी साउथ वेस्ट, ठीक है। अब ये डिस्टेंस भी बताना है। अब डिस्टेंस के लिए देखो हमें पता है कि बी से ए कितना है? सिक्स। अब ये परपेंडिकुलर नब्बे डिग्री, ये बी से डी कितना है? एट, तो ये कितना होगा? Root over six square plus eight square. Six का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स, एट का सिक्सटी फोर, तो हंड्रेड हो गया, और हंड्रेड का मतलब कितना हो गया? टेन। तो यानी कि अब कितना है वो? Ten kilometre in south west direction. हमें बताना था कि डी ए से कितनी दूरी पर है और किस डायरेक्शन में है। बता सकते हैं बड़े आराम से। क्लियर है भाई सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 14 देखो, a person walk 5 kilometre towards east, एक आदमी 5 किलोमीटर ईस्ट डायरेक्शन में तय करता है भाई। अगर ये इस पॉइंट से ईस्ट डायरेक्शन में गया कितने, 5 kilometre, then he turns to south, और यहाँ से अब उसने साउथ में मूव किया, and walk the same distance, walk किया सेम डिस्टेंस 5 किलोमीटर, ठीक है, and finally he turns to his left and walk 7 kilometre. अब finally he turns to his left, तो यहाँ से लेफ्ट लेगा ये वाला, ठीक है, और ये डिस्टेंस कितना है, 7 किलोमीटर। तो हमें बताना है कि now how far and in which direction is he from the starting point, ठीक है। अब देखो ये डायरेक्शन, ये, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये फाइनल पॉइंट है, ठीक है, दोनों को मिला दूं तो ये बनेगा भाई। तो ये डायरेक्शन तो हमें पता चल गई, ये ईस्ट है, ये साउथ है, तो डायरेक्शन क्या होगी भाई, साउथ ईस्ट, ठीक है, डायरेक्शन तो होगी साउथ ईस्ट, ठीक है। अब डिस्टेंस देखना है, तो मैंने क्या किया, आप दोनों तरफ से निकाल सकते हो। अगर मैं इसको आगे बढ़ा दूं, ये आगे बढ़ा दिया मैंने, और यहाँ से इस पॉइंट पे ये परपेंडिकुलर डाल दिया। अब देखो ये दूरी यहाँ से यहाँ 7 है, तो ये भी कितनी होगी, 7। ये परपेंडिकुलर डाला है तो 90 डिग्री होगा, थोड़ा टेढ़ा बन गया पर ध्यान रखो, ठीक है। और अब ये देखो ये अगर 5 है तो ये भी कितना होगा, 5 होगा। ये 90 डिग्री है, ये, ये कितना है, 7 प्लस 5 टोटल हो गया 12, और ये कितना है 5, तो ये हाइपोटेनस कितना बनेगा, root over 12 square plus 5, तो ये वन डबल फोर, ये 25, तो रूट वन सिक्स नाइन, तो यानी कितना बन गया 13 किलोमीटर, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, 13 किलोमीटर, किलोमीटर गिवन है क्या, हाँ, इन साउथ ईस्ट डायरेक्शन, ठीक है, 13 kilometre in the south east direction. Clear है भाई सभी को? चलिए नेक्स्ट। अब ये एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपको आज की क्लास पूरी समझ में आई तो आप इस पूरे क्वेश्चन को आराम से बना देंगे, और आपको पता भी चल जाएगा अगर आपने इस क्वेश्चन को सोल्व कर लिया तो मतलब आपको पूरी क्लास समझ में आई है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर देना है बच्चे, ठीक है। कमेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को जरूर करना है, ठीक है। चलिए एक ये क्वेश्चन है, ये भी आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपके लिए होमवर्क है। इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। ये भी आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। दोनों क्वेश्चन अगर आपको पूरी क्लास समझ में आई है तो बड़े आराम से आप दोनों क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। तो कमेंट करके इन दोनों का आंसर जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास में हमने डिस्कस किया पूरा हमारा डायरेक्शन का बेसिक पार्ट, ठीक है। कल की क्लास में हम लोग घड़ी पे बेस्ड डायरेक्शन के क्वेश्चन, योगा वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो, शैडो पे बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं वो डिस्कस करेंगे, और साथ में कोडेड फॉर्म में जब भी डायरेक्शन के क्वेश्चन पूछता है तो वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो एट द एंड में आप लोगों को बताना चाहूँगा, ठीक है, अगर आपको ये सेशंस अच्छे लगते हैं तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और अगर आप हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो ध्यान रखिए बच्चे, हमारा हिमाचल के लिए एक क्रैश कोर्स है जिसमें GS, CSAT, test series, current affair, ये चारों कंपोनेंट कवर करवाए गए प्रीलिम्स के लिए। और अगर आप हरियाणा सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी HCS का हमारा प्रीलिम्स है कोर्स, एक क्रैश कोर्स है जिसमें GS, CSAT, current affair, test series, बहुत जल्द हरियाणा का एग्जाम होने वाला है, तो उसमें भी ये सारी चीज़ें कवर की गई हैं, ठीक है। इसके अलावा इंडिविजुअल CSAT करना चाहते हैं वो भी कोर्स अवेलेबल है, यूपीएससी के लिए भी हमारा कोर्स अवेलेबल है, और इन सभी के लिंक आपकी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, जहां जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं, डेमो क्लास देख सकते हैं, ठीक है। तो इस सेशन से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद बहुत बहुत, ठीक है। और अगर आप नए हैं तो सिविल स्टेप को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपकी कोई भी क्वेरी है, ठीक है, हरियाणा या हिमाचल से रिलेटेड या यूपीएससी के एग्जाम से रिलेटेड, तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या hello at the rate civil step dot com पर हमें मेल कर सकते हैं, ठीक है। कोर्सेज के लिए आप direct W W W dot courses dot civil step dot com को विजिट कर सकते हैं, जहां आपको हमारे हरियाणा, हिमाचल, CSAT, यूपीएससी सारे के सारे कोर्सेज दिख जाएंगे। आप वहां पे डेमो क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं और क्लासेस से जुड़ करके अपनी तैयारी को और गति दे सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में इसी जोश और उत्साह के साथ। तब तक आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरीके से जुड़ते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिएगा। सेशंस अच्छे लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।